नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपनी ही good Living चैनल पे और भाई आज का जो वीडियो है वो गार्डन के अपडेट के ऊपर है। वैसे तो देखो इस टाइम जो हमारे एवरग्रीन पौधे हैं ना, उनके लिए पतझड़ चल रहा है, लेकिन कुछ ऐसे पौधे हैं जिनकी आप कटिंग अब लगा सकते हो। और बिल्कुल दोस्तों, कुछ तो ऐसे पौधे हैं कि जो एवरग्रीन होने के साथ साथ अब विंटर में फ्लावरिंग भी करेंगे। और दूसको, दूसरों को कुछ आप इस तरीके से लगा सकते हो कि अगर आपको एवरग्रीन गार्डन चाहिए, उनके इतने पत्ते भी नहीं झड़ते और दूसरा हमेशा हरियाली बनी रहती है। और अब तो भाई इसका कैलन कोई का टाइम आने वाला है। टाइम तो इसका हमेशा रहता है, एवरग्रीन प्लांट है, लेकिन विंटर में फ्लावरिंग करता है इस वजह से। तो अगर आपको ये पौधा अच्छा लगता है तो आप इसकी कटिंग ज़रूर लगाएँ, बहुत सुंदर लगता है ये। अभी तो देखो ऐसा विंटर का टाइम भी नहीं आया, तब भी देखो इसके प्लांट कितने खूबसूरत लगते हैं। और किसी भी कलर का कैलन कोई का प्लांट हो दोस्तों, आप इस वक्त आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। और बहुत सारे दोस्तों ऐसे गार्डन में पौधे हैं जिनकी आ, मतलब मैच्योर होने के साथ साथ जिनके सीड्स जो है ना वो भी अच्छे मैच्योर हो गए हैं और सारे दिन गार्डन में से फट फट की आवाज़ आती रहती है क्योंकि वो फिर फूटते हैं और इधर उधर सीड भी स्प्रिंकल हो जाते हैं और कुछ पे अभी खूब अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो इसी तरीके से मिला जुला गार्डन चल रहा है और यही था दोस्तों गार्डन का अपडेट भी। और इस टाइम जो पत्ते हैं वो खूब सारे गिर रहे हैं पौधों के भी, फ्लावरिंग भी हो रही है अच्छी, पत्ते भी गिर रहे हैं। तो मतलब यही मिला जुला सा काम चल रहा है, ऐसा ही आपके गार्डन में भी हो रहा होगा। और इस टाइम दोस्तों आप कटिंग लगा सकते हो बहुत सारे ऐसे एवरग्रीन प्लांट की जिनकी की अभी आप कटाई छटाई करोगे। और ये देखो एकालीफा का प्लांट, जितने भी दोस्तों मेरे पास एकालीफा है ना, मैं सिर्फ एक बार लाई थी बहुत पहले, कई साल पहले, उसके बाद मैंने इसको कटिंग से उगाया है। और जगह जगह रखे हुए दोस्तों मुझे इसलिए भी अच्छे लगते हैं क्योंकि इसके जो पत्ते हैं ना उन पे टेक्सचर बनते हैं और वो बहुत सुंदर लगते हैं। और मोस्टली जो हमारे ये प्लांट होते हैं ना इस तरीके से जो डेकोरेशन से के होते हैं, शेड लविंग होते हैं, लेकिन इसका ऐसा कोई चक्कर नहीं है, आप इसको कहीं भी लगा सकते हो। और ये जितने भी पौधे आप देख रहे हो ये मैंने कटिंग से ही उगा रखे हैं और ये देखो कितने बड़े बड़े हो गए हैं अब ये, है ना। इनकी भी कटाई छटाई की अब जरूरत होगी क्योंकि अब धूप आगे आगे कम हो जाएगी और ये और प्लांट को धूप मिलने से ना रोके तो इसके कटाई छटाई भी जरूर होगी और उसके साथ साथ मैं इसकी कटिंग भी लगा दूँगी। और ये मुझे जगह जगह लगे हुए वैसे भी अच्छे लगते हैं क्योंकि एक बहुत ना सुंदर सा लुक आता है गार्डन का, इस तरह के अगर पत्ते हो आपके पास। और इस तरह के पत्ते दोस्तों हमें एग्लोनेमा वगैरह में दिखते हैं, शेड लविंग plants में दिखते हैं, तो इस पौधे को आपको जरूर लगाना चाहिए अगर आपके पास नहीं है। और ये देखो जो मैं आपको बता रही थी ना, गार्डन में सारे दिन फट फट की आवाज आती रहती है, तो इस सीड जितने भी पौधों पे फूलों वाले पौधे हैं जो जिन पे सीड बनते हैं तो उन पे ये सीड जो है मैच्योर हो जाते हैं और फिर अपने आप से फट फट के इधर इधर गिरते हैं। और इस टाइम भाई आप सीड कलेक्ट अगर पौधों के करना चाहो तो बिल्कुल कर सकते हो, नहीं तो अगर आपका कच्चा एरिया है या बहुत सारे गमले रखे हैं तो उनमें भी गिर गिर के नए नए प्लांट अपने आप बनते चले जाएँगे।
और ये देखो भी यही गार्डन अपडेट है। और ये देखो सारे जो जितने भी पौधे फूलों वाले हैं ना, जिन पे सीड पोड के ज़रिए सीड बनते हैं, अपने आप ही इनमें से ये गिरते रहते हैं फट फट के। ये देखो, ये अपराजिता के पौधे हैं। और इस टाइम भाई अगर आपको इकट्ठे करने हो इनके बीज तो आप कर भी सकते हैं, अपने जानने वालों को भी दे सकते हैं, क्योंकि अपराजिता का पौधा वैसे ही इतना अच्छा होता है, जिसको दोगे वो खुश तो होगा ही होगा। और साथ में इतने सुंदर सुंदर प्लांट उनके भी घर पे तैयार हो जाएँगे। तो ये देखो चारों तरफ़ फलियाँ बन रही हैं खूब सारी, मैच्योर हो के कई बार आप ही फटते रहते हैं। तो मैंने भी इसकी बेल बहुत जगह लगा रखी है और मोस्टली पौधों पे ना फूल आने के साथ साथ फलियाँ भी बनने लगी हैं खूब सारी। और इस टाइम भी जैसा कि मैं बता रही थी कि देखो पीछे की तरफ़ है ना सारा पतझड़ सा ही चल रहा है। पौधों की जो स्टेम्स हैं वो खाली सी होने लगी हैं, क्योंकि इस टाइम इनका अब आने वाला है रेस्ट का टाइम और कटाई छटाई का भी टाइम। तो जब भी आप इनकी कटाई छटाई करें तो उनकी स्टेम्स को अगर आपको लगाने लायक लगती हैं वो तो आप ज़रूर लगाएँ। और ये देखो कुछ ही दिन पहले मैंने नाग चंपा की कटिंग लगाई थी, ये भी कितनी अच्छी तैयार हो गई है। तो इस तरीके से मतलब वैरायटी सी इकट्ठी हो जाती है। अगर कोई पौधा आपको अपने गार्डन में ही बहुत अच्छा लगता है तो भी आप उसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और ये मिर्च का पौधा है भाई, और ये मेरे बहुत काम आता है इमरजेंसी में जब घर में मिर्च नहीं होती। और ये बहुत साल पुराना है, मैं इसकी कटाई छटाई तो कर ही देती हूँ और फिर इस पर इतनी भर भर के मिर्चें आती हैं, बेल सी बन गई है इसकी भी एक, पता नहीं इसकी डंडियाँ कहाँ कहाँ घुसी हुई हैं इसमें, और बहुत जगह इसकी मिर्चें उगती रहती हैं। तो और ध्यान से देखना पड़ता है क्योंकि पत्ते भी हरे हो गए, मिर्च भी हरी होगी। तो ये देखो सारे में इसकी मिर्चें मिर्चें लगी हुई हैं। और कुछ पौधों के पत्ते भी अब झड़ने लगे हैं, खाली खाली से लगने लगे हैं। इतना ग्रीनिश सा नहीं लगता अब गार्डन, क्योंकि पत्ते झड़ने के साथ साथ ही ना खाली खाली सी लगती हैं स्टेम्स, नहीं तो पहले खूब भरा हुआ था। और ये देखो ये भी मैंने कटिंग से उगा रखा है हिबिस्कस, और इस पे वही बहुत मल्टी पेटल वाला कटिंग लगाई थी मैंने, और ये देखो कितना अच्छा हो गया है ना। बल्कि मैं कई बार सोचती थी इसको निकाल लूँ, लेकिन अब तो ये बहुत ही बड़ा हो गया, अब तो निकालने में भी इसको देखना ही पड़ेगा, इसमें सेट सा हो गया ये। और मैंने ऐसे ही इसकी कटिंग लगा दी थी खाली तैयार होने के लिए, फिर मैं भी निकालना भूल गई और ये खूब अच्छे तैयार हो गई। और मैं कह रही थी ना, पर ये अपराजिता के ना बहुत सारी बेल है मेरे पास, सब पे सीड पॉड भी बन गए हैं, फूल भी आते रहते हैं। तो इस तरह के देखो जो मैच्योर हो जाए ना फली, उसके ही आपने बीज लेने हैं, कच्ची के नहीं लेने। तो यही गार्डन का अपडेट, तभी कोई ऐसी अलग से कोई वो नहीं थी। और इधर भी इनकी मैं कटाई छटाई भी करती रहती हूँ, नहीं तो ये बहुत ऊँचे ऊँचे हो जाते हैं, फिर भी इन सबकी अच्छी ग्रोथ चल रही है देखो।
इसकी मैंने पीछे खूब कटाई की थी, वो बहुत ऊँचा चला गया था ये प्लांट हिबिस्कस का और लगा हुआ है छोटे से टब में। और भी इस मनी प्लांट को भी मैंने फोल्ड किया, इसकी एक बहुत मोटी स्टेम अंदर ही अंदर घुस घुस के ना अंदर की तरफ़ चली गई थी। और मेरा काटने का भी मन नहीं था उसको और मुड़ भी नहीं रही थी वो इतनी मोटी। फिर मैंने किसी तरीके से उसको मुँह स्टिक पे मोड़ा और फिर उसको नीचे से फिर मोड़ के ऊपर की तरफ़ किया ताकि मनी प्लांट अच्छा सा भर भी जाए और मुझे स्टेम भी ना तोड़नी पड़े। और काटने का तो मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था, तो इस तरीके से ना ये घना भी हो जाएगा और चल भी अच्छा रहा है। और ये बनाया भी मैंने होममेड लिक्विड फर्टिलाइज़र, मैंने पनीर निकाला था अभी और उसमें मैंने वो था आधा जग होगा वो, एक डेढ़ लीटर होगा शायद। फिर उसमें मैंने पानी मिक्स कर दिया। अब मैं इनको पौधों को देने जाऊँगी। मैं ऐसा पानी बिल्कुल भी नहीं फेंकती, किचन में भी जितना यूज़ हो मैं कर लेती हूँ आटा वाटा गूंदने में। और फिर जो बच जाए उसमें पानी मिक्स करके मैं अपने पौधों में डाल देती हूँ। और ये बहुत अच्छा लिक्विड फर्टिलाइज़र है दोस्तों, आपको ना इसका असर बिल्कुल 10-15 दिन में दिखाई दे जाएगा। और ये मैंने एक प्लूमेरिया की कटिंग लगाई थी, ये भी तैयार हो गई है। और इधर भाई मैंने बीज से डाले थे, इनसे भी बेल तैयार होगी। और इसकी तो मैं कटिंग लगाती रहती हूँ, कोई भी खाली डब्बा वब्बा मिले, सिंगोनियम की भी आप इस वक्त कटिंग लगा सकते हो। मतलब ये मौसम ऐसा चल रहा है इस टाइम, ना तो ज़्यादा ठंड है, गर्मी तो है ही नहीं, तो इस टाइम आप किसी भी पौधे की कटिंग लगा सकते हो। जो भी आपके पास वेस्ट आइटम इकट्ठे हुए हो दिवाली के या और भी आप डेकोरेशन के लिए लगा रही हो, तो इन पौधों की कटिंग लगाओ और ये बहुत सुंदर लगती हैं। मट्टी भी कम लेते हैं और दूसरा ऊपर की तरफ़ फैलते भी खूब ज़्यादा है। और कैलन कोई को तो भैया आपको ज़रूर शौक करके लगाना चाहिए इसका पौधा, हमेशा रहने वाला भी है, सुंदर भी लगता है। और मेरे तो भाई गमले बिल्कुल भरे से रहते हैं, क्योंकि मुझे आदत है एक ही जगह पे कई पौधे लगाने की। और देखो सारे अच्छे भी चल रहे हैं ना, कितने अच्छे लग रहे हैं ये। तो अगर जिसने वीडियो यहाँ तक देख लिया है, इसका मतलब आपको अच्छा लगता है, अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर किया करो। और जिसको ज़्यादा ही अच्छे लगते हैं भाई, जिसको वेट रहती है वीडियोस की, तो वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very.